मिलेंगे और देखते हैं अभी नतु जी की स्पाइन सर्जरी हो गई है अभी वो ऑपरेशन थेटर से बाहर आ गए है और वो ऑपरेशन के बाद सिर्फ देड़ घंटे में ही चलने लगे है जो कि ऑपरेशन से पहले आप दाय पेर में तकलिक लेकर लेट करी थे आपको तकलिक पूरी तरह के से ठीक हो चुके हैं और वो कम से कम आप कितना किलेमेटर तक चले होगे हैं दो तो पक्ता मतलब ऑपरेशन से पहले इतना आप चल सकते थे क्या मतलब दो कदम भी आप थिक से में चल सकते थे लेकिन अभी आप सर्जरी स्पाइन के आपकी हो गई है आपकी जो गद्दित पूरी तरह के से बाहर थी वो जगापे बीटा दी नॉसे को फ्री कर दी जिस वजह से आपके तकलिक पूरी तरह के चल, और अबे अमें इतना भी चलो कितना भी चलो लेकिन कोई तकलिफ नहीं रहते। तो नतो जी हमें आभी चल कर दिखाएंगे कि वो कितना फ्री हो गए है अभी पहले उनको सरजवी के पहले बिलकुल भी चलने तक का नहीं आ रहा था दो कदम भी वो मुश्किल से चलते थे लेकिन अभी दो किलोमेटर भी चले तो भी उनको दर्द नहीं होता तो चले आभी नहीं चले इतना जादा जो इंसान स्पाइन के तकलिफ के वजह से 15 दिन से लेट कर ही था एक कदम भी उन्होंने नहीं चला था क्योंकि दर्द ही उतना जादा था कि वो ठीक से बैट भी नहीं सकते थे खड़े भी नहीं रह सकते थे लेकिन सरजवी के बाद अभी आपने चलते समझें को कोई बोल भी नहीं सकता कि अगर ये बैल उनके कपड़ों के अंदर रहेगा है उन्हें कोई पेशेंट हिआँ अगर आप इस तरह के से मार्केट में जाओगे कपड़े पहिंके तो आपको कोई बोलेगा कि आप पेशंट हो इतने जादा आप ठीक हो चुके हो और नथु जी का यहां आने का कारण एक ही था कि उनके रिष्टेदारों का पहले अपने यहां पे स्पाइन सर्जेरी हो गए सबी काम करें कि नहीं सबी काम करें कि अभी आप भी स्पाइन के वजह से लेट कर नहीं रहोगे आपने